सभी को नमस्कार। मैं डॉक्टर भूपेंद्र कुमार पांडे, केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय भोपाल परिसर ज्योतिष विभाग से आप सभी को नवरात्रि की शुभकामनाएं देता हूं। मित्रों, आज का जो जीवन है या जीवन शैली है वह सभी को कष्टदायी है, या यह कहें ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो पीड़ित ना हो। कोई शारीरिक रूप से पीड़ित है, कोई मानसिक रूप से पीड़ित है। कहा भी गया है कि शरीरम व्याधि मंदिरम, शरीर जो है वो रोगों का मंदिर है, रोगों का स्थान है। तो रोगों को दूर करने के लिए इस नवरात्रि पर एक बहुत सरल प्रयोग मैं आपके सामने उपस्थापित कर रहा हूं, उपस्थित कर रहा हूं। आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। नवार्ण मंत्र का या दुर्गा सप्तशती का पाठ करके, नवार्ण मंत्र का जप करके हम अपने रोगों को दूर कर सकते हैं। विशेष रूप से एक प्रयोग है, रोगान शेषान अपहंस तुष्टा ददासि कामान सकलान अभीष्टान त्वामाश्रितानाम न विपन्नराणाम त्वामाश्रिता हियाश्रयताम प्रयान्ति। इसकी जो दूसरी पंक्ति है उसमें पाठ भेद है, उसमें परेशान नहीं होना है। भाव कहने का यह है, यह जो मंत्र है इसका प्रतिदिन जप करने से कम से कम नवमाला का जप करें, नवरात्रि में नौ दिन जप करें और फिर इसका दूर्वा से हवन करें। दूर्वा को घी में डुबोएं और उसके बाद इस मंत्र को बोलते हुए दशांश हवन करें। पाठ ना करने पर यह प्रयोग भी विशेष रूप से लाभदायी होगा। यदि हम दुर्गा सप्तशती में इसका संपुटित होकर के पाठ करते हैं तो भी हमें विशेष लाभ होगा। इससे किसी भी प्रकार की बीमारी हो शरीर में, चाहे कोरोना के कारण हो गई हो या आजकल नई नई बीमारियां जो फैल रही हैं उनके कारण हो, या दीर्घकालिक कोई बहुत लंबे समय से परेशानी चल रही हो, तो हमें उससे लाभ मिलता है। एक चीज और होती है, कई बार हमें यह लगता है कि कुछ किया तो नहीं गया है हमारे ऊपर, उसके कारण कोई बीमारी आ गई है, या किसी ने हमारे ऊपर कुछ ऐसा प्रयोग कर दिया है जिसके कारण बीमारी चल रही है या बीमारी ठीक नहीं हो रही है। उसके लिए बारहवें अध्याय में दुर्गा सप्तशती के एक प्रयोग है, सर्वा बाधासु घोरासु वेदनाभ्यर्दितोपि वा स्मरन ममैतच्चरितम नरो मुच्चेत संकटात। इस मंत्र का जप करें या इस मंत्र से संपुटित पाठ करें तो ज्ञात अज्ञात यदि कोई बाधा हो गई है और उसके कारण परेशानी चल रही है, चाहे वह ग्रह बाधा हो या वास्तु बाधा हो या भूत प्रेत बाधा हो या ब्रह्मराक्षस बाधा हो या किसी ने कुछ कर दिया हो उसकी बाधा हो, किसी भी प्रकार की यदि कोई बाधा है तो इसका संपुटित पाठ करने से किसी भी प्रकार का कोई रोग है और लाभ नहीं मिल रहा है, बार बार दवा कर रहे हैं, डॉक्टर बदल रहे हैं, फिर भी लाभ नहीं मिल रहा है, इन दोनों में से कोई प्रयोग करके हम लाभ ले सकते हैं, अपनी बीमारी या समस्या को दूर कर सकते हैं।